कि नमस्कार बच्चों आप सभी का स्वागत है मैं नितिन श्वास्तों स्वागत करता हूं आए एक नए विशे पर आपके लिए कुछ जानकारियां कुछ ग्यानवर्द है कुछ रोचक तत्य लेकर सामिल आपके सामने उपस्तित हूं बच्चों तो आए शुरुवात करते हैं आज का जो विशे है मैंने आपके लिए जो चुना है वो है टाइपस ऑफ सी एसस सबसे पहले टाइपस पे जाने से पहले सी ए क्लिए कि इसको बीठों प्रक्शन देना बनता है कि इसको बच्चों कहते क्या है तो यह है आपका कैस केड़िंग केस केड़िंग इस मेरा कि यस कैस केडिंग स्टाल शीट का उपयोग यह इस लेंगवेज सका यूज हम लोग क्यो करते हैं तो बच्चों इसका यूज किया जाता है for making style sheets किस लिए style sheets का बच्चों निर्माल करने के लिए ध्यान से समझ लीजे इस बात को गाठ बांद लीजे कि style sheet क्यों बनाई जाती है style sheet की मदद से हम लोग अपने web pages को जो html में बनाते हैं देखिए एक बात बहुत clear जान लीजे html जो आपका है language वो for structure web page ये आपके web page को structure करने के लिए होता है but आप ये सोचें कि हम html से structure भी करेंगे हम html से web page को format भी करेंगे बहतर भी बनाएंगे तो ये सारा कुछ html में नहीं है भाई html के पास इतनी ज़्यादा capabilities नहीं है कि web page को बहतर attractive या कहें आकरशक बनाया जा सकें तो इसी काम के लिए css language का use किया गया है css cascading style seat एक बहुत ही जबरजस्त language है जिसकी मदद से हम लोग जिसकी मदद से हम लोग अपने web page को attractive बना सकते हैं आकरशक बना सकते हैं बहतरीन बना सकते हैं तो आएए अब आगे बढ़ते हैं css कितनी प्रकार का होता है यह जानकारी लेने का वक्त आ गया है तो फिर मैं repeat करना चाहूंगा html सिर्फ web page के structure को बना सकता है उसको सजाना उसको attractive बनाना इसके लिए हम लोग प्रियोग करते हैं css के कई versions चल ले हैं बच्चों latest जो है css 3 जिसका use कया जा रहा है और इसका development w3 schools ने किया था css एक कह सकते हैं कि आपका open source cascading style sheet है और इसका खुद का framework भी exist करता है जिसको w3 css कहते हैं जिसकी मदद से आप बनी बनाई classes तो कभी इसके बाद css framework पे अलग से हम लोग बच्चों जिक्र करेंगे introduction लेंगे लेकिन अभी हम लोग अभी हम लोग बच्चों बात कर रहे हैं सिर्फ किसकी सिर्फ हम css और उसके types की बात कर रहे हैं css framework अगले वीडियो में हम आपके साथ discuss कर लेंगे तो आओ बच्चों start करते हैं कि भाई css कितने प्रकार का होता है चलिए सभी लोग देखिएगा types of css तो अगर आप css को classify करने आओगे तो सबसे पहला बच्चों हम नाम देंगे inline css इसके बाद दूसरा आता है बच्चों जिसको कहा जाता है internal css और तीसरा आपका है external css देखिए बच्चों यह तीन different type के css है inline internal और आपका external css जिसमें हम लोग एक एक करके सब के बारे में जानेंगे inline css बच्चों inline css में हम लोग जो css की properties का use करते हैं वो style वो सीधे style tag की मदद से हम लोग बच्चों उसका use करते हैं या कहा जाए तो उपयोग करते हैं style attribute भी आप इसको कह सकते हैं inline का मतलब है इसका आसर किसी individual line पर आप कर सकते हैं individual element को आप select करने के लिए कर सकते हैं तो आए शुरुवात करते हैं हम inline CSS inline CSS it is a kind of CSS which is used to which is used to style any individual element inside web page बच्चों inline CSS की मदद से सबसे important बात किसी individual element को हम लोग style कर सकते हैं यानि से बहतर बना सकते हैं प्रश्ण नहीं उठेगा inline CSS कितना useful है तो बच्चों मैं आपको बता दूं inline CSS no doubt useful है लेकिन अगर आप एक ही element को बार बार अलग-अलग स्थान पर बहतर बनाना चाहते हैं तब आप inline CSS को अगर यूज करेंगे तो आपको बार बार repeatedly लिखना पलेगा एक ही जैसा code repeated times करना पलेगा हां अगर आपको एक ही element को commonly multiple जगों पर style करना है तो better होगा inline से अच्छा आप internal CSS को यूज कीजे तो आगे आपको भी clear हो जाएगा आईए मैं एक web page आपको बच्छो दिखाता हूँ जिसमें जिसमें की हम लोग inline CSS का यूज करेंगे सब लोग ध्यान से देखिएगा बच्छो तो आईए दिखाते हैं inline CSS का example inline CSS आओ स्टार्ट करते हैं सबसे पहले तुम html लगाओगे ही इसमें कोई बताने की बात नहीं head ले लिया मैंने head के अंदर title simple सा यह किसका example बना रहे हैं inline CSS का title को close कर दिया head को close किया अब suppose कीजे हम body मैं ही कुछ लगाना चाहते हैं body style is equal to double quotes के अंदर आप देंगे property का नाम दीजिए background dash color full colon मैंने दे दिया suppose yellow ठीक है यह देखिए सबसे पहले मैंने क्या किया background color specify कर रहा हूं मैं आपका yellow semi colon लगाया और आगे उसी के आगे continue करना है मुझे तो मैं नीचे लिख देता हूं बच्चों यहां line पे जगा नहीं है color full colon suppose कीजिए red और मैंने यह क्या किया semi colon दिया और इसको बंद कर दिया यह अब आपका body बंद हुआ h1 बस एक example of inline css h1 को मने बंद किया बच्चों आपके body को बंद किया और आपके HTML को बंद किया जरा इसको गौर कीजेगा आप सभी लोग इस example को ध्यान से अगर आप समझेंगे तो तुरंत आपको clear हो जाएगा html head के अंदर मैंने क्या है title में दे दिया inline css तो यह बच्चों कहा नजर आएगा title बार पे जाएगा इसके बाद body tag देखे body के अंदर मैंने style attribute को use कर दिया यानि हम inline css इसको apply कर रहे हैं क्या चाहते हैं कि body में background color ये देख लीज़े बच्चों ये property है और ये उसकी value है बीच में ये full colon को separator भी कह सकते हैं क्या कह सकते हैं आप separator भी कह सकते हैं और ये semi colon ये बताता है कि आगे अगली property start हो रही है तो इस प्रकार से आप चाहें जितने भी बच्चों जितने भी प्रकार के attributes आप चाहते हैं यूज करना आप उसको लगा सकते हैं properties को add कर सकते हैं तो अब आप बताईए body में body के अंतरगत जितना भी area आता है उसमे background color yellow दिखेगा और जो text आप लिखे हैं यानि आप आप ने body में किया क्या है h1 को specify किया तो h1 को आपने specify किया बच्चों तो ये जो example of inline css इसका जो text color है वो red हो जाएगा और इसका background color क्या आएगा yellow आएगा ये किसका प्रभाव है ये आपके css का प्रभाव होगा बच्चों तो आशा करते हैं inline css आपको clear हो गया होगा अब इसके बाद जो अगला example मैं आपको दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ वो किसका बच्चों वो मैं आपको दिखाऊंगा internal css internal css में क्या होगा आईए देखिए अगला internal css सबसे बढ़ा प्रशन इसको internal css क्यों कहते है in this type of css इस प्रकार के css में क्या होता है बच्चों in this type of css the style sheet is defined inside the web page कहने का means क्या है कि बच्चों style sheet वहीं पर define की जाती है जहाँ पर आप web page को लिखते हैं या कहा जाए define करते हैं या written करते हैं यानि style sheet और web page एक साथ होता है बहतर तो नहीं है लेकिन इसको inline css कहते है अब आप कहेंगे सार ये होता कैसे है तो इसके लिए हम लोग बच्चों use करते हैं किसका style attribute का जो भी आपको style sheet है वो आप style tag के अंदर देंगे और style किसके अंतरगत आएगा ये आपका आएगा head के अंतरगत ये देख रहे हैं आप ये आपका head के अंतरगत ऐसे define होगा ये syntax कह सकते हैं आप किसका syntax of inline sorry internal css आईए अब इसको दिखाते हैं कि ये बनेगा कैसे है इसको समझाने की कोशिश करते हैं कि ये specify होगा कैसे तो देखिए अब आपको internal css दिखाना है मुझे same code वही लिखूँगा जो मैंने inline से किया था बस तरीका बदल दूँगा ताकि आपको समझने में catch करने में आसानी हो html head use कीजेगा आप title देना चाहते हैं जिजख दीजिए titli आप जानते हैं टाइटिल में क्या देना चाहते हैं आप inline css title आप बंद करेंगे title के बाद बच्चो आप style tag का यूज कीजेगा और आपने लिखा body इस तरह से करली लगाईए background color property का नाम दे रहा हूँ suppose कीजे आपने दे दिया yellow semicolon आगे दे सकते हैं नीचे भी दे सकते हैं color full colon आपका suppose red ये देखिए और ये आपका बच्चो मैंने बंद कर दिया क्या बंद कर दिया आप देख रहे होंगे बच्चो मैंने आपका ये body को specify किया इसी के साथ मैं paragraph को भी specify करना है तो फिर से कर ली paragraph जहां यूज करेंगे आप उसका background color suppose कीजे मैंने orange दे दिया इस तरह से आप specify बनला बस तरीका देख लिजे पी बंद कीजे ये आपका बंद हो गया अब आपका क्या बंद होगा style बंद होगा आपका head बंद होगा आपका body ठीक ना body में हमने कहा h1 example of internal इस एस एस एच बंद किया सहब हमने फिर हमने क्या बंद किया अब हम paragraph को यूज करना चाहते हैं इस एच बंद किया अब आपका बंद किया अब आपका समझी इस प्रोग्राम को यहां पर आप देखिए internal css internal css मैंने यूज किया इसमें html आपका head है head के अंदर title है यह तो आएगा आपके title बार पे style tag के अंतरगत मैंने body बचो style tag के अंतरगत मैंने आपको body body में देखिए यह आपके property का नाम यह उसकी value यह property का नाम यह उसकी value ऐसे specify कर सकते हैं इसी तरह से body के अलावा मैंने paragraph को भी बच्चो देख लीजे paragraph का background color मैंने orange कर दिया paragraph बंद, style बंद, head बंद, अब body अब body के अंदर आप जो कुछ भी specify करेंगे जो भी देंगे उसका background color yellow और text color red आएगा आप h1 में देखेंगे आप तो उसका background color yellow रहेगा ही text color red हो जाएगा जबकि आप paragraph को use करेंगे तो बच्चो इसका क्या है इसका background color paragraph का orange आएगा text color body वाला ही आएगा क्यों नहीं मैंने paragraph में कोई property specify नहीं की है बच्चो तो ये आपका दो example मैंने आपको specify किये किसके किसके बताए मैंने आपको बताया कि CSS क्या होता है in line CSS क्या है internal CSS क्या है तो आशा करते हैं बच्चो आपको निश्चित तोर पे external CSS और उससे related चीजें और बच्चो मैं CSS framework उसका वीडियो आपको अगले section में दूँगा तो आशा करता हूँ कि ये जो जानकारिया मैंने आपको प्रदान की ये आपको निश्चित तोर पे फायदे मंद होंगी समझ में आई होंगी तो thank you very much आज के लिए बच्चो धन्यवाद जैहिंद